एन्टी ए यूजी सिनेट यानि निमीजिनेट डाउनलोड इट उन गूगल प्लेश टार सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असाने से हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रोटास निमी है और आप सभी का स्वाकत है हमारे यूटूब चैनल निमीजिनेट पर दोस्तों आज हम पेपर फ्रस्ट में कम्यूकेशन टॉपिक करने वाले हैं यह जो topic है हमारा असान topic हम कह सकते हैं लेकिन फिर भी हमें इसमें ध्यान देने की जरूरत है क्योंकि कई वारा ऐसे common sense के question आ जाते हैं जिनके अंदर हम confused हो जाते हैं कि इसका option A आएगा या B आएगा या C आएगा तो वो थोड़ी सी problem होते हैं तो उन सभी को समझने के लिए यह topic हमें थोड़ा सा ध्यान से करने की आऊ सकता है तो इस वीडियो में हम कम्यूकेशन को बहुत अच्छे से जानने की कोशिस करेंगे तो यह वीडियो पूरा देखना और ध्यान से देखना देखें कम्यूकेशन topic करने से पहले हमें इसकी basic चीज़ पता होना बहुत ज्य अदान परदान करना उसकी जनम जात पर करती है अब देखें जो मनुस्य है जब जनम लेता है जनम लेते ही ऐसा नहीं कि बच्चा जो सब कुछ सीख जाता लेकिन फिर भी वह कम्यूकेशन करता है वह रोता है वह हसता है खेलता है यानि कि कि किसी ना किसी तरह से वह चलता रहता है और यह देखे जैसा ऐसा माना जा सकता है कि मानों के अस्तितों में आने के साथ ही संचार की आवसकता का अनुभाव हो गया होगा यह बात भी बिल्कुल सही है दोस्तों जब मनुस्य ने पहली बार जनम लिया तबी से इसकी आवसकता महसुस हो गई होगी तो यहां पे आप बेसिक चीजे पढ़ सकते हैं और नॉर्मल भासा में हम कहें तो यह देखे कि संचार क्या होता संचार एक ऐसी चीज होते हैं जिसके अंदर हम अपने हाव भाव और संकेतों के दवरा अपना संदेश किसी दूसरे मनुस्य तक पहुंचाते हैं और उसके लि देखे संचार क्या है अब इससे यह तो हमने उपर नॉर्मल बात की थी अब सही तरीके से समझे तो इससे संचार क्या है what is communication सार्थक चिनो दवरा सूचनाओ को आदान परदान करने की प्रकिरिया संचार है किसी सूचना ए जानकारी को दूसरों तक पहुंचाना संचार है जब मनुशिया अपने हाव भाव संके तो वाणे के माथेम से सूचनाओ का आदान परदान आपस में करता है तो वह है संचार है यही बात दोस्तों जो मैंने आपको बताई है अब देखिए संचार की हम डैफिनेशन कर लेते हैं क्योंकि इसमें से एक कोशन पहले आ चुका है और आगे भी सायद क्या पता आजए तो यह हमें करना ज़रूरी है देखिए कम्यूकेशन इंगलिश में भी आप देख सकते हैं कम्यूकेशन सब्द लेटन भासा के कम्यूस से लिया गया अब इसकी जो स्पैलिंग है ना दोस्तों वो ध्यान में रख ले ना आप देखिए सी ओडवल एम यू एन आई एस यह इसकी स्पैलिंग है हो सकता है कि वो उप्शन के अंदर कुछ और चेंज करके लिख दे तो यह आपको ध्यान में रखना है ठीक है जो ल साथ बांटना ही संचार है यानि कि जो हम बात कह रहे हैं वो ऐसी बात ऐसा तरीका होना चाहिए कि जो अगरे तक समझ में आ जाए अब देखिए हम मान के सलते कि कोई अंग्रेज हमारे पास आ जाए और हम अपनी लोकल लेंग्वेज में उससे बात करें तो वह नहीं समझ सकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं इसके साथ साथ 2012 से लेके दिसमर 2019 तक ओल्डियर कोशन पेपर देते हैं विद टोपिक वाइज कोशन जैसे कि आज तक विसर्च के कोशन आ चुके हैं वो हमने अलग करके हैं टीचिंग के कोशन अलग करके हैं इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो कोशन हैं आपको अलग-अलग किये हुए मिलेंगे इसके साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के लाइव मोक टेस्ट देते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा पेड़ कोर्स जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इ सके ठीक है तो यह होता है इसके अंदर है यह वही बात है यह आप यहां से पढ़ सकते हैं नॉर्मल चीज़े हैं आगे हम देखते दोस्तों आगे जो डेफिनेशन दिये अलग-अलग तिंकर ने क्या-क्या कहा है इनके बारे में यह भी पढ़ लेते चेरी के अंशार संच संचार को प्रभाशित करते हुए का है कि एक मस्तिस्क का दूसरे मस्तिस्क पर परभाव है यान कि हम अपनी थिंकिंग के जरिये दूसरे की थिंकिंग को चेंज करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं संचार कहते हैं यह सेनन का कहना है मिलन ने संचार को प्रसासनिक दृष्ट कोण से प्रभावि प्रभा सित्की आ उसे थी अने पर सासनिट द्रिष्टी से संचार को महत्विण माना है और UCM के उसारप वे सभी तरीके जिन के दोरा एक मालव दूसरे को प्रभावित कर सकता है संचार के अंतरगत आते हैं न्यू मैन एंड समर के दृष्टी कोण में संचार दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच तथ विचारों भावना का पारस्परिक आदान परदान है ठीक है ये बात भी इनकी सही है और वीवर के विलवर के निसार संचार एक ऐसी प्रकरिया जिसके दुरा स्तरोत से जो सेंडर है से स्तरोता तक संदेश पहुंचाया जाता है यानि कि एक वैक्ति से दूसरे वैक्ति तक संदेश पहुंचाया जाता है तो यहां से आप यह पढ़ सकते हैं और यह हमने दिया यहां भी आप पढ़ सकते हैं आगे हम देखते हैं दोस्तो संचार की जो प्रकर्टी है वो कैसी है यह हम देखते हैं nature of communication कैसा है इसमें से भी question आ सकता है देखिए संचार विज्ञान एवं कला दोनों हैं ये हमें समझना जुरूरी है कि संचार विज्ञान भी है और कला भी है अब देखिए विज्ञान किस तरीके से विज्ञान इस तरीके से कि आज हमने communication करने के लिए left जो telephone बना लिए है smart phone बना लिए तो ये क्या है हमारा विज्ञान के अंदर आता है और दूसरा कला की अगर हम बात करें तो कला ये होती है जैसे कि किसी के भासन देने का तरीका बहुत अच्छा होता है वो दूसरे को बहुत प्रभावित कर सकता है तो उसे हम क संचार एक समाजिक प्रिक्रिया है अब देखे संचार क्या है समाजिक प्रिक्रिया सोसल प्रोसेस है जिसके अंदर हर कोई जो व्यक्ति है वो संचार करता है आगे हम देखते संचार एक मानविय प्रिक्रिया है अब यह देखिए communication is a human process वास्तों में संचार एक मानविय प प्राप्त करता समाजिक प्राणी होते हैं और संचार के संपूर्ण प्रकिरिया व्यक्ति या व्यक्तियों के समों के मदेश संपन होती है अब यह देखिए कुछ हद तक इसको कहे सकते हैं कि जो संचार है मानुविय प्रकिरिया है इसके अंदर एक इंचान दूसरे इंचान को संचार सेंड करता है भेजता है लेकिन यहां पे हम यह भी कहेंगे कि इसके अंदर अन्य प्राणी है वो भी अपना संचार करते हैं जैसे कि पसुपक्सी है वो भी अपना सिधांत साहों भोएल्ड के इंदर होते हैं जो संचार है। होता है पूरे वर्ड के अंदर होते हैं जो इसके सिधांत है, संचार के वो पूरी दुनिया पे लागू होते हैं, ठीक है它 तो ये इसके अंदर होते है, आगे हम देखते हैं कि संचार की विसेसता पाई है इसमें से पहले एक कोशन आ चुका है अब देखिए इसमें मुख्य रूप से पांच चीजी होते हैं वह मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले होता है संदेश वाहक वक्ता या लेखक यानि कि जो व्यक्ति संदेश देना चाहा रहे किसी व्यक्ति को तो वह हो गया मैसिज यानि कि जो हम संदेश देना चाहते हैं सैकेंड नंबर पर वह आता है मैसिज आता है यानि कि विचार तीसरा आता है दोस्तों हमारे पास मीडियम यानि कि किस माध्यम से हम दे रहे हैं उसको यानि कि चिठी लिखके दे रहे हैं या फिर मेल भेज रहे हैं या फिर उसको टेलिफॉन पर बात कर रहे हैं किस तरह से हम उसको किस मीडियम से अपना मैसेज है वो दे रहे हैं अगला है दोस्तों रिसीवर यानि कि क्या जो रिसीव करने वाला अगला व्यक्ति है वो भी होना जरूरी है न दोस्तों अगर आगे आगे कोई रिसीव करने वाला ही नहीं है तो हमारे जो मेसेज है उसका कोई मतलब नहीं बनता उसके बाद दोस्तों हमारा फीडबैक है यानि कि विसीवर ने किसी वेक्ति ने हमारा संदेश प्राप्त कर लिया उसके बाद उसकी क्या परतिक रिया हुई है वो हमारे ले जानना बहुत ज़्यादर जरूरी है और एक चीज और आते दोस्तों इन सभी के बीच में वह आती है noise यानि कि error अब देखे हम जब संदेश बेजते हैं तो उसमें कुछ खराबी भी आ सकती है जैसे कि मान के चलिए हम फोन पे बात करते हैं फोन पे बात करते हमारे पीछे से कोई bike गुजरा तो उसका जो सोर आए बहुत ज्यादा जुरूरी है और इसमें से एक question पहले भी आ चुक है दोस्तों यह जो sequence है यह sequence आपको याद रखना बहुत जुरूरी है यह sequence पहले question में आ चुकी है question paper में पहले आता है sender, message, medium, receiver और फिर आता है feedback यह चीज आपको ध्यान रखना जुरूरी है आगे देखत दोस्तों आगे और क्या विशेस्ता है हो सकती है इसकी संचार की अब देखे संचार एक सतत प्रक्रिया यानिकि संचार जो है continuously चलने वाली process है यह हमेशा चलती रहती है अगे है यहाँ पर पढ़ सकती है इसके बारे में संचार अर्थ संचारित करने का माध्यम है अब दे अर्थ ठीक है यानिकि अगर हम कोई बात समझाना चारे अगर वह अगला वैक्ते गलत तरीके से उसे समझ लेता है तो वह हमारा संपूर्ण तरीके से हम communication या संचार उसे नहीं कह सकते ठीक है और इसके इंदर एक और चीज जो आपको ध्यान रखने वाली है दोस्तों ये भी पहले question paper में आ चुकी है कि संचार प्रकिरिया में सूचना प्रेशन करने वाले को encoder कहा जाता है यानि कि जो वैक्ती information भेजता है उसे हम क्या कहते है encoder कहते है यानि कि encoding करना message को encode करना encode का मतलब है दोस्तों कि message को इस रूप में ढालना जिस रूप में अगला वैक्त समझ सके ठीक है और सूचना प्राप्ट करने वाले को decoder कहा जाता है जो वैक्ति सूचना लेगा वो उस हिसाब से सूचना को ले कि वो खुद समझ सके और आगे किसी को समझा सके अब देखिए इसका मैं एक आपको छोटा सा example देता हूं अब मान के चलते कि foreign का यानि कि व्यक्ति का कोई गया वहाँ पर कुछ चीज समझा रहा हूं हमारे देश में ये चीज होते है वो चीज होते है गाउं के लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा है लेकिन गाउं के लोग नहीं समझेंगी उसकी बात को क्यों है इंगलिश में बोल रहा है इस दुरान क्या होगा कि एक व्यक्ति आया जो पढ़ा लिखा है हमारे गाउं का तो उस व्यक्ति यह दोस्तों English भासा को गाउं की language में समझने की कोशिश करता और आगे समझाता है तो उसे हम क्या कहते है एंकोडर कहते हैं ठीक है दोस्तों इस तरह से होता है एंकोडर और डीकोडर और आगे हम देखते दोस्तों यह यहाँ पर ग्राफ है यह भी पढ़ सकते देख सकते हैं कि जो communication two way process है किस तरह से है अब देखिए जब हम किसी को message भेजते तो हम चाहते हैं कि हमें यह पता होना चाहिए कि क्या अगले के पास message पहुंचा या नहीं पहुंचा और अगले की क्या परतिकरिया है वो हमें पता होना बहुत ज्यादा ज़रूरी है यानि कि जब तक पानमे रखना ज़रूरी है यहां पर ऐसे आ सकता है question के अंदर communication नहीं जे वन प्रोसेस टूवे प्रोसेस मुल्टी वे प्रोसेस और नन अफदी वो ठीक है और आगे देखते दोस्तों संचार माध्यम के विभिन परकार अब देखिए जो संचार हम करते हैं उसके मीडियम प्रोसे मेंल चाहिता है कि वो काफी के मीडियम हो सकते हैं दखिए पहले कैसे हम चिथी लिआखे भेज़ते थे लेकिन आजकी टाइम में क्या है कि आज के टाइम में जैसे टेलिभेक्स आ और एमेल आ मुझाना उसे क्या कहते हैं मास कम्निकेशन कहते हैं तो यह है कि नए चैनल आये है नए मेडियम Mississippi कहते हैं तो यह होता है दोस्ता है जो कि में खरे स्पास हुआ है तो दोस्तों यह था आज का हमारा समया को Comics नि-चर और अगर आपको कोई बात समझ में नहीं आई हो तो आप हमसे पोच सकते हैं कमेंट बोक्स के जरीए हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी-पूरी कोशिश करेंगे दोस्तो आज के लिए वस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए औ गंटे का बटन जरूर दबाएए ताके आप हमारी आने वाली वीडियोज को असानी से देख सकें थैंक्यू दोस्तों